पॉस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना जुएलर्स आबुलेन मेरत उत्य प्रदेश के कास गंज बे मंगलवार देर रात को हुए पुलिस हत्यकान के एक आरोपी को पुलिस ने बुदवार को इनकाउंटर में मार गिराया है जबकि मुख्य आरोपी मोती धीमर अभी भी फरार है और उस पर 50,000 रुपे का इनाम रखा गया है वही मरने वाले की शनाखत मोती धीमर के भाई एलकार के रूप में हुई है दरसल ये पूरा मामला कास गंज के गाउं नगला धीमर का है मंगलबार की देर रात को गाउन अगला धीमर में सिपाही देविंद्र और दरोगा अशोक मोती धीमर नाम के बदमाश को वारन तामील कराने गए थे लेकिन बदमाशों ने यहां उन पर जानलेवा हमला कर दिया बदमाशों ने सिपाही की हत्या कर दी और दरोगा को बुरी तरह पीट-पीट कर खायल कर दिया और खेत में फैक गए और अब इस हत्यकान के मुख्या आरोपी और उसके साथियों की धर पकड के लिए पुलिस की चापे मारी जारी है फर्स्ट बाइट की रिपोर्ट बाइट की चापे मारी जारी है